aktu mba के प्रीवियस ईयर और सेमेस्टर एग्जामिनेशन में innovation and entrepreneurship subject से what is creative destruction question पूछा गया था शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि creative destruction क्या होता है।
Creative destruction, आपने पहले देखा होगा कि पहले ग्रामोफोन आता था जिसमें कि बड़ा सा प्लेट होता था, उससे म्यूजिक सुनते थे। फिर धीरे धीरे जो है इनोवेशन हुआ, टेप रिकॉर्डर्स, कैसेट्स आने लगे। कैसेट्स भी जो है धीरे धीरे डिप्लीट हुए और फिर सीडीज़ और डीवीडीज़ आने लगे। और आज के टाइम पे अगर आप देखेंगे तो आपको गाना सुनना होता है तो आप स्पॉटिफाई या फिर गाना डॉट कॉम पे चले जाते हैं और वहाँ पे कोई भी गाना आप जो है सुन सकते हैं, चाहे वो मूवीज़ के हों चाहे वो एल्बम्स के सॉन्ग्स हों। तो ये क्या है, यही है creative destruction, यानी कि आपने ऐसा कुछ क्रिएट किया कि पीछे वाली चीज़ें डिस्ट्रक्ट हो गई, यानी तहस नहस हो गई, नष्ट हो गई। जैसे कि फोटोग्राफी में आप देख सकते हैं, फोटोग्राफी कंपनीज क्या करती थी कि पहले कैमरा और रील वाला कैमरा होता था, फोटो खींचती थी, रील को धोती थी, रोने के बाद आपको फोटो मिलता था और आप अपनी मर्जी से कहीं पे भी फोटो नहीं खींच सकते थे, आपको कैमरे वाले को बुलाना पड़ता तब आप फोटो आपको मिल सकते। लेकिन आज के टाइम पे आप देखेंगे सभी के पास स्मार्टफोन है, कोई कैमरे वाले को नहीं पूछता है, सब अपना फोटो खींचते हैं और उसको लैपटॉप में, डेस्कटॉप में या फिर गूगल ड्राइव में कहीं पे भी सेव करके रखते हैं, या फिर डिजिटल कैमराज आ गए हैं और जो है उससे खींचकर डिजिटली फॉर्म में अपने पास रखते हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे तो ट्रेडिशनल वॉचेस जो है वो डिप्लीट हुए, ख़त्म हो गए, डिस्ट्रक्ट हो गए और अब जो है स्मार्ट वॉचेस धीरे धीरे सबके हाथों में आने लग गए हैं। बुक्स की बात करें तो आज के टाइम पे प्रिंटेड बुक्स की डिमांड कम, बल्कि सब ऑनलाइन बुक्स में टैबलेट या किंडल्स का यूज़ कर रहे हैं, जहाँ पे ऑनलाइन बुक्स उनको सभी बुक्स मिल जाती है। इसी तरीके से म्यूजिक स्ट्रीमिंग आपने देख ही लिया, डीवीडीज़ की आप देखिए कोई जरूरत नहीं होती है। अब आपको कोई मूवी देखना है, कोई सॉन्ग सुनना है, कोई वीडियो देखना है तो आप यूट्यूब पे चले जाते हैं, वहाँ पे आपको वीडियोज़ मिल जाते हैं। अब डीवीडी का ज़माना भी क्या है, चला गया। तो that is creative destruction, यानी कि आप यहाँ पे क्या करते हैं कि कुछ ऐसा क्रिएट करते हैं इनोवेशन का यूज़ करके, कुछ ऐसा क्रिएट करते हैं जिससे कि ओल्ड वाली जो चीज़ें थी वो डिस्ट्रक्ट हो जाती है, यानी नष्ट हो जाती है। डिस्ट्रक्शन का मतलब क्या हो गया, नष्ट हो जाना। तो कुछ आपने ऐसा क्रिएट किया कि जिससे पुरानी वाली चीज़ें डिस्ट्रक्ट हो गई, तो creative destruction, क्रिएट यानी इनोवेशन और इन्वेंशन ने क्या किया, कुछ नया प्रोडक्ट, नया जॉब, नया प्रोडक्शन प्रोसेस क्रिएट किया जिससे कि पुरानी वाली चीज़ें क्या हो गई, नष्ट हो गई। डिस्ट्रक्शन में क्या हो गया, देखिए innovation invention destroys existing product, existing job और एग्जिस्टिंग प्रोडक्शन प्रोसेस। तो यानी कि कोई भी एग्जिस्टिंग मार्केट था या जॉब थी या फिर कोई प्रोडक्शन प्रोसेस था वो डिस्ट्रॉय हो जाता है और कुछ नया प्रोडक्ट, नया जॉब और नया प्रोडक्शन प्रोसेस जो है वो आ जाता है। तो that is called creative destruction. Creative destruction का मतलब ये हो गया कि पुरानी चीज़ें अगर नष्ट हो रही हैं तो आपने कुछ उससे बेटर और डेवलप किया है, कुछ नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है, तो that is called creative destruction. यहाँ पे क्या हुआ, इसका मीनिंग अगर आप डिफाइन करना हो तो refers to the incessant product and process innovation mechanism by which new production unit replace outdated ones. तो यहाँ पे देखिए इंसेसेंट का मतलब क्या हो गया, कंटिन्यूअस प्रोसेस हो गया। इंसेसेंट मतलब कंटिन्यूअस, तो refers to the continuous process of product and process innovation mechanism, जहाँ पे न्यू प्रोडक्शन यूनिट क्या करता है, वो आउटडेटेड वन को रिप्लेस कर देता है। या फिर आप कह सकते हैं कि decay of long standing practices, procedures, product और service followed by more innovative disruptive one. तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हो गया कि जो डिके है, डिके होना मीन्स नष्ट हो जाना, तो जो लॉन्ग स्टैंडिंग बहुत दिनों से चला आ रहा है प्रैक्टिस, प्रोसीजर या फिर कोई भी प्रोडक्ट, तो वो धीरे धीरे इनोवेशन की वजह से क्या होता है, डिस्टर्ब हो जाता है, नष्ट हो जाता है। तो that is called creative destruction. तो ये किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है? Based on the principle that old assumptions need to be broken so that new innovation can benefit from existing resources and energy. यानी कि हमारे पास रिसोर्सेज और एनर्जी वही है, तो आप जब उनका बेट-, उनका बेटर यूज करके कुछ नया इनोवेट करिए और जो पुरानी चीज़ें हैं उसको नष्ट करिए, ओल्ड एजम्पशन को ब्रेक करिए। जैसे क्या होता था, पहले लकड़ी से खाना बनता था, लकड़ी को खाने को हटा के अब जो है गैस आया, अब गैस का भी जो है वहाँ पर डिप्लीट करके अब जो है सोलर एनर्जी का यूज़ किया जा रहा है, क्योंकि गैस और पेट्रोल डीजल ये सब क्या है, ये सब खत्म हो जाएंगे, ये सब नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स है, और सोलर एनर्जी क्या है, रिन्यूएबल रिसोर्स है। तो ये धीरे धीरे क्या होता है, इनोवेशन करके पुरानी चीज़ों को डिप्लीट करते तो नई चीज़ों को ले आता है। आप जैसे कि आज के टाइम पे, आ, कार्स, जो बैटरी से ऑपरेटेड बसेज हैं, बैटरी से ऑपरेटेड कार्स हो गई हैं, सोलर एनर्जी से जो है कार्स चल रही हैं, तो ये इनोवेशन कहलाता है। Creative destruction यानी पुराने को धीरे धीरे ग्रेजुअली, अचानक से नहीं खत्म करेगा। Creative destruction में ग्रेजुअली यानी कि धीरे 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 जो है पुरानी चीज़ें नष्ट होती जाएंगी और नया डेवलपमेंट होता जाता है। तो ये जो creative destruction का कॉन्सेप्ट है 1976 में शुम्पीटर ने, जोसेफ शुम्पीटर ने दिया था, जो कि एक ऑस्ट्रियन अमेरिकन इकोनॉमिस्ट है। उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को डेवलप किया। उन्होंने क्या कहा कि according to Schumpeter's view, capitalism is a constantly changing, dynamic and innovative process in which a set of new idea and process challenge the existing one and change existing paradigm. तो देखिए कैपिटलिज्म में क्या होता है, आपने इकोनॉमिक्स में अगर पढ़ा होगा तो कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और मिक्स्ड इकोनॉमी होती है। तो सोशलिज्म में गवर्नमेंट, मिक्स्ड इकोनॉमी में कैपिटल और सोशलिज्म दोनों होता है, और कैपिटलिज्म में पूरा का पूरा क्या होता है, प्राइवेट ऑनरशिप होती है। अब अगर आपको प्राइवेट ऑनरशिप है और प्राइवेट कंपनीज आप रन करें तो वहाँ पे अगर आपको मार्केट में कम्पीट करना है और सक्सेसफुल होना है तो आपको कंटिन्यूअसली, कॉन्स्टेंटली यानी कि कंटिन्यूअस बेसिस पे आपको चेंज होना होगा, डायनेमिक होना होगा और इनोवेटिव होना होगा, जिससे कि जो आपका एग्जिस्टिंग वन स्टेटस क्यो है, स्टेटस क्यो मतलब कि जो एग्जिस्टिंग कंडीशन है फिर स्टेट ऑफ अफेयर है उसको आप जो है हटा सकें, उसको चेंज कर सकें और कुछ नया इनोवेट कर सकें, कुछ नया डेवलप कर सकें। तो वहाँ पे creative destruction की ज़रूरत होती है कैपिटलिज्म के खासकर। तो वहीं से creative destruction आया है, जहाँ पे आप पुराने पैटर्न को, पुराने प्रोसेस को, पुराने प्रोडक्ट को क्या करते हैं, ग्रेजुअली डिप्लीट करते हैं, डिस्ट्रक्ट करते हैं by making new product, new process और न्यू क्रिएटिंग न्यू जॉब्स। तो होप आपको क्लियर होगा। Wish you all the best, keep watching.